हेलो भाई, मैं Arun Panwar. आज हम चलाने वाले हैं Hyundai की नई i20 2020। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं एक Baleno Owner भी हूँ। करीबन डेढ़ साल से मैं बलेनो गाड़ी चलाते आ रहा हूँ। बलेनो इसकी एक टफेस्ट कंपटीशन है। अगर जो बंदा प्रीमियम हैचबैक लेने की सोचता है तो वो तो अल्ट्रोज, i20 और बलेनो में ही ज़्यादातर कंफ्यूज होता है। तो आज हम इसका टॉप वेरिएंट चलाएंगे, लेकिन उससे पहले i20 2020 में एक जो नया कलर आया है, जो आप अभी देख रहे हैं, ये है i20 का मेटालिक कॉपर कलर। ये इसी साल लॉन्च किया गया है और देखने में रियलिटी में अपनी रियल लाइफ से आप देखते हैं तो बहुत प्रीमियम लगता है। बिल्कुल यूनिक सी लुक देगा अगर आप इस कार को लेंगे। हालांकि मेंटेनेंस इसको ज़्यादा चाहिए होगी, लेकिन एक बार आप सोच सकते हैं इसकी तरफ। ये एस्टा वेरिएंट आप देख रहे हैं, लेकिन अभी चाबी आ चुकी है i20 2020 की, तो इसको लेके चलते हैं, इसकी टेस्ट ड्राइव करते हैं कि एक Baleno Owner होने के नाते मैं क्या फील करता हूँ इस गाड़ी को चलाते हुए। हालांकि इंजन सेम है पिछली वाली से, जो पहले इसमें आया करता था 1.2 लीटर का Petrol इंजन। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा वो पेट्रोल अपनी थोड़ी माइलेज के लिए बदनाम था। हालांकि बिल्ड क्वालिटी वगैरह या फीचर्स के मामले में थोड़ी बैलेंस थी गाड़ी। अभी देखते हैं कि क्या कुछ अपने को फील होता है। और ये जो थर्ड जनरेशन i20 की नए प्लेटफॉर्म पे बनाई गई है, जो कि हल्का कर दिया गया है पिछली वाली से भी, तो आपको कहीं ना कहीं लाइट वेट लगती है। और पिछली वाली i20 से 100 किलो वजन इसमें घटा दिया गया है। अभी जो पुरानी वाली एलीट i20 थी उसका आप एक खुद लगाइए कि वो माइलेज के लिए क्यों बदनाम थी, क्योंकि वो गाड़ी थोड़ी भारी हुआ करती थी, जो कि जब आप उसमें पंजा दबाते थे, मतलब जब आप उसको चलाते थे तब भी आपको फील होता था। प्लस माइलेज के मामले में तो आपने कई बार इनके यूजर से सुनाई है। साथ में अगर हम एलीट i20 की माइलेज के बारे में बात करें तो कंपनी माइलेज क्लेम क्या करती थी भाई 19.8 किलोमीटर पर लीटर की, लेकिन अभी 1.2 लीटर जो आज हम चला रहे हैं पेट्रोल मैनुअल में, उसकी 21 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज क्लेम कर रही है। तो आप देख सकते हैं कि इस हिसाब से इन्होंने वेट वगैरह घटाया है। वही मारुति वाले काम कर रही है Hyundai भी, जो कि आपको इनके कुछ सालों से जो ये नई गाड़ियाँ आ रही हैं इनसे प्रूव होता है। नियोसी आप देख लीजिए, उसको 2 स्टार अभी मिले। सेंट्रो आप देख लीजिए, उसको भी 2 स्टार मिले। इसकी सिस्टर कंपनी अगर क्या ही उठा के देख लें आप, तो उसने ही कौन सा बढ़िया स्कोर करा, उसमें भी 3 स्टार ही आए। खैर अब लेके चलते हैं इसको। यहाँ पे आप देखेंगे इसकी 10.25 इंचेस की टच स्क्रीन, यहाँ पे आपको मिलता है इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। और जो स्टीयरिंग व्हील आप देख रहे हैं बेस वेरिएंट से ऐसा ही आता है, यानी कि जैसा क्रेटा में आता है सेम है, बस वो फ्लैट बॉटम इसमें नहीं आता है।
आप वाला दरवाजा खुला हुआ।
अभी थोड़ी स्पेक्स की बात कर लेते हैं इस इंजन की। तो इसमें आता है भाई 1.2 लीटर का Petrol इंजन जो हम चला रहे हैं, जो कि पावर निकालता है 83 bhp की 6000 rpm पे। बाकी इसमें 2 इंजन और आते हैं, लेकिन अभी ज़्यादातर लोग पेट्रोल की तरफ ही शिफ्ट हो रहे हैं, तो यही जो वेरिएंट है पेट्रोल में यही ज़्यादा बिकने वाला है। टर्बो की तरफ वही लोग जाएंगे जो परफॉर्मेंस ओरिएंटेड व्हीकल देख रहे होंगे। तो सबसे पहले अगर हम सीटिंग की बात करते हैं ना इस कार की, तो सीटिंग इसकी बलेनो हो या अल्ट्रोज हो, दोनों से नीची लगती है। जैसे पहले i20 में नीचे की तरफ बैठा करते थे ना, सेम इसमें भी वही फील होता है। अभी मैं ड्राइवर वाली सीट की बात नहीं कर रहा हूँ, ओवरऑल सीटिंग देखी जाती है, जहाँ पे को पैसेंजर भी थोड़ा नीचे गड्ढे से में बैठता है। साथ में जो इसकी एम आई डी है ना, ये डिजिटल आ रही स्पोर्ट्स वेरिएंट से ही, ये बिल्कुल खड़ी है।
तो अगर आपका स्टेयरिंग ऊपर की तरफ रहेगा तो आपको ठीक दिखेगा, अगर आप इसको नीचे कर देते हैं ना तो फिर आपके एम बीच में स्टेयरिंग आ जाता है, जो कि मैं खुद अपनी आंखों से देख पा रहा हूँ। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। हालांकि जो इसका मीटर है बहुत प्रीमियम लगता है। आप ईमानदारी से बताऊं, मैं बलेनो ले लीजिए, अल्ट्रोज ले लीजिए, दोनों से काफ़ी सही लगता है। ये वरना में भी इसी साल इन्होंने लॉन्च किया था। अभी इस वीडियो में जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ मेरी पर्सनल ओपिनियन है, जरूरी नहीं आप भी इनसे एग्री करें। जैसे वो एम आई डी में मेरे को दिक्कत हो रही है देखने में, मेरी हाइट या उस हिसाब से मेरा एंगल नहीं बैठ पा रहा होगा, जरूरी नहीं कि वो आपके साथ भी शिकायत हो, तो आप उस हिसाब से देख सकते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ I R M दिखता है, मतलब हर चीज़ पे इतने सारे फीचर्स दिए रखते हैं, तभी इतनी मीम वगैरह इनके गाड़ियों को लेकर बन रही है किया और Hyundai की, कि मतलब फीचर लोडेड तो बहुत है कार, लेकिन सेफ्टी के नाम पे कोई ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रही है। जैसे मैंने आपको पहले बताया, रियर एसी वेंट्स भी आपको मिल जाएंगे जो कि बेस वेंट्स से आ रहे हैं, और एक यूएसबी चार्जर भी आपको यहाँ पे मिलेगा।
You are not alone. Sanofi is with you. This national.
अभी जो सनरूफ है, सनरूफ की अगर बात करें तो केवल एक नाम की सनरूफ है, मतलब साइज इसका बहुत छोटा है। आप इसमें से अगर खड़ा होना चाहेंगे ना तो वो पॉसिबल नहीं है। हालांकि होना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर कभी जरूरत पड़ जाए आइडल गाड़ी में खड़े होने की, फोटो वोटो खिंचवाने के लिए, तब भी मतलब इतनी प्रैक्टिकली मेरे को सही नहीं लगी है, मतलब साइज का कम है। ड्राइवर और को पैसेंजर रहेगा उसको तो फील होता ही नहीं कि सनरूफ भी खुली हुई है। प्लस जो पीछे बंदा बैठ रहता है उसको भी ज़्यादा महसूस नहीं होता कि सनरूफ वगैरह भी कुछ खुली हुई है। तो एस्टा वेरिएंट तभी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मेरे को इसका लगा। बाकी जब आप एक बार कार की टेस्ट ड्राइव लेते हैं ना तो आपको बहुत सारी चीज़ समझ आ जाती हैं कि कार कैसी है, कौन से फीचर्स आपके प्रैक्टिकल यूज़ के हैं। बाकी स्पीकर्स की मैं आपको पहले बात करना चाहूँगा, परफॉर्मेंस की तरफ भी हम चलेंगे। जो इसमें स्पीकर्स आ रहे हैं बोस के, रियलिटी में बहुत प्रीमियम है। आप बलेनो ले लो, अल्ट्रोज ले लो, बलेनो के तो खैर किसी टक्कर के है ही नहीं, अल्ट्रोज के ठीक ठाक आपको मिल जाते हैं। इसमें तो बोस के आते हैं जो कि रियलिटी में भाई बहुत बढ़िया है, आपको हैवी बेस मिलता है, क्लियरिटी वगैरह उनमें सब मिल जाता है। और यहाँ पे आप ये वाला पर्टिकुलर मॉडल जो हम चला रहे हैं ना, इसमें जो वॉल्यूम का बटन है ये बहुत हिल रहा है इधर उधर, तो या तो इसी पीस में प्रॉब्लम है या सभी में, पता नहीं, लेकिन इसका जो वॉल्यूम कंट्रोल का बटन है ये ऐसे ही कहीं भी हिल रहा है। बाकी अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। तो अगर एक लेमैन कार को चलाता है तो उसका कैसा फील होगा उसकी बात कर लेते हैं। तो कार अभी जैसे हम स्लो स्पीड पर चला रहे हैं तो रियलिटी में बहुत बढ़िया है। स्टीयरिंग की बात करते हैं तो बहुत लाइट वेट स्टीयरिंग है। अपनी स्लो स्पीड पे जैसे अभी हम चल रहे हैं तो अपना खूब अपना सही रिस्पॉन्स करता है। जैसे ही हाई स्पीड पे हम जाएंगे तो ऑटोमेटिकली हार्ड भी हो जाता है। अभी हम इसको भगा के भी देखने वाले हैं। अच्छा, थोड़ा सा कंपेरिजन देकर अगर मैं आपको स्टीयरिंग का इसका समझाऊँ ना, तो बलेनो से भी ये लाइट स्टीयरिंग मिलता है। जैसे मैं Kia Seltos भी चलाता रहता हूँ तो Kia Seltos में जो मेरे को फीलिंग आती है ना स्टीयरिंग, मतलब उसका बहुत लाइट है, तो सेम स्टीयरिंग व्हील इसका भी फील होता है। बाकी अगर आप कंसाइड i20 के रियर स्पेस के बारे में है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दोनों बंदे हैं वो प्रैक्टिकली जैसे ड्राइव कर रहे होते हैं तो आपके पास पीछे भी सफिशिएंट स्पेस इस गाड़ी में बच जाता है। तो अभी भी बलेनो जितना स्पेस तो नहीं है, वो गाड़ी अभी भी जो प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट है सबसे ज़्यादा रियर स्पेस ऑफर करती है। अभी हाईवे रिस्पॉन्स की बात करते हैं ड्राइविंग के बारे में, तो कार भाई देखिए इसमें जो फ्रंट ब्रेक्स आती हैं वो मिलती हैं आपको डिस्क ब्रेक, और रियर में आपको मिलते हैं ड्रम ब्रेक्स, तो आपको उसी हिसाब की ब्रेकिंग भी मिल जाती है। जब भी आपका मन करता है ब्रेक लगाने को तो कार वहीं पे आपकी बात मानती है और वहीं ब्रेक लग जाते हैं। कहने का मतलब है बढ़िया ब्रेकिंग आपको Hyundai i20 में मिल जाती है। बाकी स्पीडोमीटर आपको कुछ ऐसा मिलता है, अपना डिजिटली आपको स्पीड पता चलती रहती है। अभी जो मीटर है इसमें भी उन्होंने उल्टा उल्टा सिस्टम कर रखा है, आरपीएम दे दिया राइट में और स्पीड मिलती है आपको लेफ्ट में। मतलब जिस हिसाब से बिल्ड क्वालिटी में उल्टा चलने लग गई है ना, तो सेम एमआईडी में आपको मिलती है। पहले इनका अपोजिट होया करता था तो उसी की आदत होती है सबको। अभी थोड़ा कंफ्यूजिंग भी लगता है, मतलब थोड़ा टाइम लगेगा अगर आप इसको ऑन करते हैं इसको समझने में।
प्लस ओ आर वी काफ़ी बड़े मिल जाते हैं। इसमें पीछे का व्यू आपको क्लियरली मिल जाता है। बाकी इस हैचबैक के हिसाब से डिस्प्ले रियलिटी में काफ़ी बड़ी लगती है। आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं इसमें। एंड्रॉइड ऑटो हो, एप्पल कारप्ले हो, वायरलेसली भी इसमें एप्पल कारप्ले चला सकते हैं। साथ में एसी को अभी हम ढंग से टेस्ट कर नहीं पाए क्योंकि अभी एसी वाला सीजन है नहीं। बाकी इंजन नॉइज़ की बात करते हैं तो जैसे आप इलेक्ट्रिक कार चलाते हैं ना, बिल्कुल रिफाइंड साइलेंट इंजन है बी एस सिक्स वाला, बहुत स्मूथ इंजन है। आपको पता भी नहीं चलता कि कार आपकी स्टार्ट भी है। जैसा बलेनो का आपको साइलेंट इंजन मिलता है सेम i20 का। अल्ट्रोस का थोड़ा आवाज़ करता है, थ्री सिलेंडर इंजन है, लेकिन इसमें फोर सिलेंडर जो इंजन आ रहा है वन पॉइंट टू लीटर का, रियलिटी में भाई काफ़ी रिफाइंड है। हायर आरपीएम्स पे भी आपको मुश्किल से ये आवाज़ सुनाई देती है, प्लस बोस के स्पीकर्स तो हैं ही, थोड़ी बहुत आवाज़ आ भी रही होती है तो वो ढक लेते हैं। सीट्स कार की काफ़ी कंफर्टेबल लगी, लॉन्ग ड्राइव पे आपको कोई शिकायत होनी नहीं चाहिए। विंडशील्ड से व्यू भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है, ऐसा नहीं कि आपको कोई दिक्कत होगी बाहर देखने में। इसमें मैं थोड़ा अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो इस सेगमेंट में सबसे बेकार व्यू मेरे को पर्सनली बलेनो का लगता है। उसकी विंडशील्ड कुछ अजीब तरीके से प्लेस है, आपको व्यू बहुत कम मिलता है, लेकिन i20 के साथ वो शिकायत नहीं है। स्टीयरिंग भी बहुत एक्यूरेट है, थोड़ा सा ही घुमाते इधर उधर हो जाता है। सस्पेंशन की बात करें तो अभी तक तो हमने हाईवे पे ही भगाई है, तो हाईवे पे तो बिल्कुल स्मूथ लगे। अभी हम इसको कहीं खराब रास्तों पे लेके गए नहीं तो उसके बारे में कह नहीं सकते कुछ। बाकी अगर आप i20 पहली बार खरीद रहे हैं तो आपको इसके इंजन को चला के मजा आएगा भाई। अभी कुछ टाइम बाद देखना होगा जैसे यूजर्स के रिव्यू आएंगे कि उनको इसकी माइलेज क्या मिल पा रही है। पहले तो बहुत कम मिलती थी, लेकिन अभी जैसे कार हल्की कर दिया तो क्या पता इन्होंने सुधार कर दिया हो। और परफॉर्मेंस में भी जहाँ पहले कार थोड़ी दबती थी, मेरे ख्याल से अभी तो बढ़िया चल रही है। जैसा मजा मेरे को बलेनो चलाते वक्त आता है, सेम मजा मेरे को इसमें मिल रहा है। कहने का मतलब है कार सुपर रिफाइंड है, साइलेंट है। आप पंजा दबाते हैं तो थोड़ा बहुत तो लैग करती है, लेकिन फिर एकदम से जैसे मोमेंटम इसका बनता है तो एकदम से भागने लग जाती है। बाकी हम ये मैनुअल वेरिएंट चला रहे हैं तो इसका जो गियर शिफ्टिंग है वो भी काफ़ी स्मूथ है, क्लच भी काफ़ी स्मूथ है। बाकी अगर आप एक कार जेन्युइनली खरीदना चाह रहे हैं तो आप जब खुद गाड़ी को ड्राइव करते हैं आपको जेन्युइनली तभी समझ आता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है और उस हिसाब से जो आप गाड़ी देख रहे हैं वो कैसे परफॉर्म करती है। तो एक बार जब आप गाड़ी खरीदते हैं तो खुद टेस्ट ड्राइव करके देखिए, खुद आपसे बेहतर कोई भी जज नहीं कर सकता कार कैसी है। जो ये पर्टिकुलर मॉडल हम चला रहे हैं एस्टा ऑप्शनल 1.2 पेट्रोल, इसकी ऑन रोड कीमत दस लाख तैंतालीस हज़ार रुपये के लगभग है हरियाणा में। तो उस हिसाब से थोड़ी सी महंगी तो जरूर है। अगर हम बलेनो की बात कर लेते हैं तो उसका अल्फा वेरिएंट आपको इससे सस्ता मिल जाता है 9 लाख के करीब। वहीं अगर हम अल्ट्रोस की बात करते हैं तो वो भी बलेनो जितना ही प्राइस रेंज में आ जाती है। तो कहीं ना कहीं एक्सपेंसिव तो है, लेकिन फीचर्स भी आपको उसी हिसाब से मिल रहे हैं। बाकी थोड़ा प्रैक्टिकली जो मैंने देखा बलेनो से अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो बलेनो से तो इसकी बॉडी काफ़ी मजबूत है आज भी। डोर्स वगैरह आप खोलते हैं बंद करते हैं तो वो हैवी फील होते हैं, लेकिन अल्ट्रोस से कार आज भी पीछे रह जाती है अगर हम सेफ्टी या बिल्ड क्वालिटी वाइज बात करते हैं। बोनट वगैरह आप उठा के देख लीजिए, आपको समझ आ जाएगा कि क्या फ़र्क दोनों में मिलता है। तो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं आपकी रिक्वायरमेंट क्या है कार को लेकर। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच.